आज हम एक नई रस्पी के साथ हाए है, आज हम टोमेटो सूप बनाएंगे, टोमेटो सूप बहुत ही हल्दी होता है, इसके लिए मैंने तीम मेडियम साइज टोमेटो जिनको की मैंने रफ्टी चॉप कर लिया है, थोड़ा सा मैंने बारी कटा हुआ, अदरख लिया है, एक क काट लिया है, थोड़ा सा मैंने बटर लिया है, आप इस किजगा पर गी घी भी यूज कर सकते हैं, जांके कोकिंग ओयल भी यूज कर सकते हैं, ब्लैक पैपर और सॉल्ट, हम टेस्ट के अगार्डिंग डालेंगे, अब हम ट्माटो सूप बनाना शुरू करते हैं, मैंने मैं ट्माटो सूप अस-घै कर दा जा है, तो मैं परण ट्माटो सूप कोकर में बनाने जा रहे है इसके लिए मैं पहले बटर चाइड कर देजिए हूए, कैरेट शुरू, रजी अगम उनिया है, तो पढ़ टोसला है कि हम यहीजा अचिरेट कट्षा हुआ है, औरम ड़क और इसको अप्षितरी से निक्स कर लिए और इसमें मैं 1-2 तीस्पून सॉल्ट एड कर लेती हूं इसमें हम बाद में भी सॉल्ट यूज़ करेंगी इसलिए मैंने तैले खोड़ा सॉल्ट डाला आप अपने टीस्क एकॉर्डिंग सॉल्ट एड कर सकते हैं और इसमें एक लग पानी आट कर देते हैं और इसको अच्छी तरह से कुकर में पका लेते हैं मैं इसको कुकर में पका रही हूं आप इसको खुले बर्तन में भी पका सकते हैं खुले बर्तर में थोड़ा फ्राइन जादा लगता है कुकर में जलदी पक जाएंगे इसलिए मैं आप कुकर को बंद कर दीते हैं इसको हम 3 विसल लगा लेगे तीन विसल वह गई है अब मैंने हीट को बंद कर दिया है और अब हम स्टीम निकलने का वेड़ करेंगे उसके बाद हम कुकर को खोलेंगे कुकर से स्टीम पूरी तरह से निकल चुकी है अब हम कुकर को खोल के हैं टिमाटर अच्छी तरह से गल चुका है, अभ अब इसको एक ब्लंडर का जार लेते है और ब्लंडर के जार में डालकर इसको ब्लैंड कर लेते है। अब हमने जार में डाल दिया है और इसको बंद करके इसको हम ब्लेंड कर लेते है अब हम इसको खोलते है और अब हमने एक शानी लिया और एक पैन लिया है अब इसमें हम इसको छान लेते हैं ताकि जो कई बाट मैटो की सीड्स होते हैं वो इसमें से निकल जाएं अच्छी तरह से इसको हम अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि जो नीचे पल्प है वो भी निकल जाएं इसके नीचे से पल्प निकल रहा है इसको हम भी निकाल लेते हैं अब इसमें तिरफ सीड्स रह गया है इनको हम साइड पर रख देते हैं और अब हम दुबारा हीट को अन करते हैं अब मैंने हीट को मीडियम से हाइपर रखा है हम तेखेंगे अगर सूप हमारा पतला है तो हम इसमें पानी नहीं डालेंगे यह थोड़ा थिक है और इसमें मैं हाफ कब पानी आइड करूंगी इसमें हाफ कब पानी आइड कर दिया है अब अगर सूप थिक चाहते है तो इसको थोड़ा जादा बॉयल कर लें अब थोड़ा साथ चाहते हैं तो फूड़ा सानी और दार के इसको बॉल कर सकते हैं अब इसमें थोड़ा साथ आड़ करती हूँ पहले मैंने 1-4 तीस्पून ब्लैक पेपर एड़ किया है इसको अच्छी तरह से मिक्स होने ले अब इसको मैं पांच मिनट तक अच्छी तरह स पूरी तरह से बॉल हो गया है अब मैं हीट को बन कर देती हूँ अब यह सर्फ करने के लिए बिल्कुल त्यार है सूप बन कर त्यार है यह खाने में बहुत ही हेल्थी होता है अब इसको अपने घर में जरूर बनाए अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद है तो प्लीज इसको लाइक और शेयर करना ना भूले. Thank you.